हेलो दोस्तों, UP C S S computer world में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का चैप्टर हमारा होगा कीबोर्ड। कीबोर्ड का हिंदी नाम जो है कुंजी पटल है और इसका आविष्कार अठारह सौ अड़सठ में क्रिस्टोफर लेथम शोल्स ने किया था। कीबोर्ड हमारा जो है typewriter की तरह दिखता है, इसलिए हम कीबोर्ड के साथ साथ आपको typewriter के बारे में भी बताएंगे और कीबोर्ड और typewriter में क्या अंतर है ये भी इस वीडियो में बताएंगे। Keyboard looks like a typewriter. Keyboard जो होता है typewriter की तरह दिखता है। It contains all the letters of alphabet. इसमें सारे अल्फाबेट के लेटर्स होते हैं, नंबर्स होते हैं और कुछ स्पेशल करेक्टर्स भी इसमें होते हैं। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है कि ये आपका typewriter है, जो typewriter कचहरी व तहसील में रखे जाते थे, जिसमें एप्लीकेशन व लेटर टाइप करते थे। और ये रहा कीबोर्ड जो विश्व में आज के समय में सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। आइए आगे देखते हैं typewriter और कीबोर्ड में अंतर क्या है। तो typewriter जो होता है मैकेनिकल होता है, अर्थात हाथ से चलता है, इसमें लाइट की आवश्यकता नहीं होती है। और कीबोर्ड जो होता है इलेक्ट्रिकल होता है, ये आपका जब लाइट कनेक्ट होगा कंप्यूटर तभी चलेगा। इसमें टाइप की गई सूचना को सही नहीं किया जा सकता। जो typewriter होता है उसमें कोई भी सूचना हम अगर जो गलत हो गई तो उसको सही नहीं कर सकते हैं। और इसमें प्रिंट करने से पहले सूचना को जितनी बार चाहो उसमें बदलाव कर सकते हैं। इनका प्रयोग तहसील कचहरी में आज बहुत कम हो गया है और धीरे-धीरे चलन से बाहर हो गए हैं। कीबोर्ड टाइपिंग का प्रयोग पूरे विश्व में बहुत तेज़ी से हो रहा है। आइए आगे देखते हैं कीबोर्ड के भाग। कीबोर्ड में जो है सबसे ऊपर जो होती हैं फंक्शन की होती हैं, जो F1 से F12 तक होती हैं। अल्फ़ाबेट्स की जो होती हैं वो ए से जेड तक होती हैं। कंट्रोल की जो है control, alter, Windows, escape, other की ये कंट्रोल की कहलाती हैं। न्यूमेरिक की जो होती हैं जीरो से नाइन तक होती हैं और नेविगेशन की और अदर की उसमें होती हैं। बोर्ड के सभी भागों के बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फंक्शन की के बारे में। फंक्शन की जो होती हैं F1 से F12 तक होती हैं। फंक्शन की का प्रयोग हम अलग-अलग सॉफ्टवेयर पर अलग-अलग तरीके से करते हैं, शॉर्टकट के रूप में करते हैं। शॉर्टकट की लॉन्ग काम को कम समय में कर देती हैं। जैसा कि एम एस वर्ड में इसका अलग तरीके से प्रयोग करेंगे, एक्सेल में अलग तरीके से, पावर पॉइंट में अलग तरीके से, टैली, फोटोशॉप, कोरल ड्रा में सभी अलग-अलग तरीके से शॉर्टकट का प्रयोग किया जाएगा। ध्यान से देखिएगा, हम एक एक की का प्रयोग बता रहे हैं। जैसे F1 आपका सबसे पहले, तो F1 जो होता है हेल्प के लिए होता है। अगर जो F1 click करते हैं डेस्कटॉप पे तो उसमें हेल्प सेंटर आ जाएगा, कुछ भी लिखेंगे उससे संबंधित हेल्प पा जाएंगे। एम एस वर्ड में भी वही प्रयोग है, टैली में भी वही प्रयोग हो, चाहे जो चैप्टर हो, अगर जो F1 click करेंगे तो उस चैप्टर के बारे में हेल्प आप ले सकते हैं।
F2 जो होता है डेस्कटॉप पे फाइल और फोल्डर का नाम चेंज करने के लिए होता है। अगर जो किसी फाइल या फोल्डर पे हम क्लिक करके F2 को क्लिक करेंगे तो कोई भी नाम हम तुरंत चेंज कर सकते हैं। और एम एस वर्ड में वही चीज़ F2 से नथिंग कुछ नहीं होगा और कंट्रोल F2 click करेंगे तो प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन दिखाएगा। और वही टैली में देखा जाए तो F2 से डेट चेंज हो जाती है। इसी प्रकार F3 देखते हैं तो F3 का प्रयोग सर्च करने के लिए किया जाता है। कोई भी फाइल, फोल्डर, डॉक्यूमेंट सर्च करना हो तो आप F3 को क्लिक करेंगे। वर्ड में भी सर्च करने के लिए होता है और टैली में सेलेक्ट कंपनी के लिए होता है। आगे F4 जो ऑप्शन होता है, अल्टर के साथ F4 करेंगे तो किसी भी प्रोग्राम को हम क्लोज कर सकते हैं या पूरे कंप्यूटर को शट डाउन भी कर सकते हैं अल्टर F4 के साथ। एम एस वर्ड में भी वही काम होता है, अल्टर F4 को क्लिक करेंगे तो सीधे आपका प्रोग्राम जो होगा वो क्लोज हो जाएगा और टैली में बदल गया है, टैली में आपका कंट्रा वाउचर उससे ओपन होगा। F5 की से रिफ्रेश होता है डेस्कटॉप पे, और अगर जो एम एस वर्ड पे देखा जाए तो उसे फाइंड और रिप्लेस करेंगे, अगर जो टैली में देखा जाए तो पेमेंट वाउचर ओपन होगा। F6 जो होता है उससे हाईलाइट एड्रेस बार जो होता है वो हाईलाइट होता है। ये आपका एम एस वर्ड में भी वही हाईलाइट होगा एड्रेस बार, और टैली में देखेंगे तो वाउचर रिसिप्ट खुलेगा। F7 जो होता है उसका प्रयोग डेस्कटॉप पे कुछ नहीं है, ये आपका एम एस वर्ड या एक्सेल में, पावर पॉइंट में किसी भी ऑप्शन में देखेंगे तो स्पेलिंग को चेक कर सकते हैं। अगर जो कोई एरर हो जाती है या गलती हो जाती है तो स्पेलिंग आपको चेक करने के लिए F7 का प्रयोग करेंगे, और टैली में देखेंगे तो वाउचर जर्नल खुलेगा। F8 option जो होता है, जब कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं तो अगर जो F8 हम क्लिक करते हैं तो या बूट मेनू ओपन हो सकता है या कंप्यूटर सेफ मोड में चालू हो जाएगा। और अगर जो हम एम एस वर्ड में देखें तो किसी भी टेक्स्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं, और अगर जो टैली में देखें तो सेल्स वाउचर ओपन कर सकते हैं। F9 का कोई यूज इसमें नहीं बताया गया है। F9 में टैली में परचेज वाउचर ओपन होगा। F10 से जो होता है active menu bar, menu bar जो एक्टिव रहता है, अगर शिफ्ट प्लस F10 को क्लिक करते हैं तो उसमें राइट क्लिक जो होता है वो आता है, और राइट क्लिक इसमें भी आता है और इसमें टैली में वाउचर ओपन हो जाते हैं। F11 जो होता है उससे एम एस पेंट में अगर जो हम फुल स्क्रीन करना चाहें तो फुल स्क्रीन हो जाएगा F11 से, और अगर एम एस वर्ड में इसका कोई यूज नहीं दिखाया गया है। और अकाउंटिंग वाउचर टैली में अकाउंटिंग फीचर्स जो हैं वो F11 से ओपन होते हैं। इसी प्रकार लास्ट आपका F12 आता है, आता है जिसमें सेव एज ऑप्शन खुलता है। एम एस वर्ड में सेव एज अगर जो करना है तो आप F12 से कर सकते हैं। और टैली में आपका कॉन्फ़िगरेशन फीचर ओपन करना है तो कॉन्फ़िगरेशन फीचर ओपन कर सकते हैं। इस प्रकार हमने आज कीबोर्ड में आपको कीबोर्ड के फंक्शन की के बारे में बताया, कीबोर्ड के बारे में बताया और कीबोर्ड और टाइपिंग और कीबोर्ड और typewriter के अंतर के बारे में बताया। Thank you for watching.